रविंद्र रैना बीजेपी के अध्यक्ष जम्मू कश्मीर के हमारे साथ जुड़ गए। रविंद्र रैना जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका। सबसे पहले तो चेहरे पे खुशी दिख रही है, चार सौ पार का जो नारा प्रधानमंत्री ने दिया था उसके करीब पहुंच गए आप। जो exit poll के आंकड़े हैं वो बता रहे हैं, क्या कहेंगे आप?
दो हज़ार चौबीस के लोकसभा चुनावों का जो exit poll, ओपिनियन पोल पूरे देश भर के टेलीविजन चैनल्स और अलग अलग न्यूज एजेंसीज ने पूरे देश को दिखाया है, उसमें भारतीय जनता पार्टी को, माननीय प्रधानमंत्री मोदी साहब को पूरे देश का जबरदस्त आशीर्वाद, समर्थन मिल रहा है। रिपब्लिक न्यूज नेटवर्क के ऊपर हम देख रहे थे जिस प्रकार एक एक लोकसभा सीट का आपने एनालिसिस किया, अलग अलग स्टेट्स का एनालिसिस किया, मैं स्पष्टता से कह सकता हूं कि कश्मीर से कन्याकुमारी तक और गुजरात से लेके अरुणाचल प्रदेश तक पूरे भारत के अंदर माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी साहब की प्रचंड लहर है। और जो पूरे देश में बम्पर वोटिंग हुई है, देश की जनता ने माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी साहब का दिल खोलकर समर्थन किया है। जिस प्रकार पिछले दस वर्षों में मोदी साहब ने एक सन्यासी की भांति, एक साधु की भांति निस्वार्थ भाव से, त्याग और तपस्या के भाव से भारतवासियों की सेवा की है, ये वही देशवासियों का प्यार छलक रहा है मत पेटियों में। और यकीनन आप देखेंगे चार जून को चार सौ के पार का आंकड़ा होगा। ये प्रचंड जीत देश की जीत है, एक सौ चालीस करोड़ देशवासियों की जीत है। और ये जीत माननीय प्रधानमंत्री मोदी साहब के सबका साथ, सबका विकास और सबका विश्वास, इस मिशन की जीत है। मैं हृदय से देश की जनता का धन्यवाद करता हूं कि उन्होंने एकजुट होकर एक स्वर में कहा, फिर एक बार मोदी सरकार।
रविंद्र रैना जी, हालांकि चार सौ पार का टारगेट था, इर्द गिर्द जरूर ये टारगेट नजर आ रहा है। आप जहां पर मौजूद हैं, जम्मू कश्मीर की अगर बात करें, आपके मुताबिक वहां क्या तस्वीर निकलकर सामने आ सकती है?
देखिए, पूरे जम्मू कश्मीर के अंदर आप उड़ी करना से लेकर जम्मू कठुआ के क्षेत्रों में चले जाएं, रजौरी पुंछ में चले जाएं, अनंतनाग कुलगाम शोपियान में चले जाएं, सांबा कठुआ डोडा किश्तवाड़ रामबन रियासी चले जाएं, हर जगह, हर गांव, हर घर में मोदी साहब के प्रति अथाह प्यार और समर्थन है।
जम्मू कश्मीर के हर व्यक्ति के दिल में मोदी साहब बसते हैं। आपने देखा होगा चुनावों से पूर्व माननीय प्रधानमंत्री मोदी साहब कश्मीर घाटी में आए थे। एक जबरदस्त जन सैलाब और जन समंदर उमड़ के मोदी साहब को देखने आया था। आज जम्मू कश्मीर के अंदर अमन, शांति और खुशहाली है, यह हमारे माननीय प्रधानमंत्री मोदी साहब की देन.
बिल्कुल रविंद्र रैना जी, आपने कन्याकुमारी से कश्मीर की बात की। कन्याकुमारी तो कल प्रधानमंत्री जी ने दिखा दिया, लेकिन कश्मीर की कहानी आप बता रहे हैं। लेकिन आपको रोकते हैं, आपको दक्षिण की बात बताते हैं। दक्षिण में कैसे मोदी की आंधी चल रही है। जी हां, देखिए दो हज़ार उन्नीस का चुनाव आपको याद होगा, बीजेपी छब्बीस, कांग्रेस दो, कर्नाटक कुल सीटें अट्ठाईस हैं। लेकिन मैट्राइज की जो आंकड़े आए, exit poll जो आए हैं, उसमें बीजेपी बाईस और कांग्रेस छह पे। जी हां, ये आपको तस्वीर दिखा रहे हैं। पी मार्क का जो exit poll आया उसके आंकड़े के मुताबिक देखिए आपको नजर आ रहे होंगे बीजेपी उन्नीस से तेईस सीटों के बीच में, जबकि कांग्रेस पांच से आठ सीटें, जबकि सरकार कांग्रेस की है वहां। एक्सिस माई इंडिया, जी एक्सिस माई इंडिया का जो exit poll है उसके आंकड़े के मुताबिक देखिए कर्नाटक में सी वोटर में तेईस से पच्चीस, कांग्रेस तीन से पांच, ये सी वोटर का आंकड़ा है, तेईस से पच्चीस बीजेपी के खाते में। मैट्राइज में देखिए उन्नीस से बाईस बीजेपी के खाते में। वाई एस आर सी पी जो है आंध्र प्रदेश की बात करें तीन से छह वाई एस आर सी पी, कांग्रेस शून्य है। पी मार्क के हिसाब से देखें तो बीजेपी चौदह से अट्ठारह, वाई एस आर सी पी तीन से छह, कांग्रेस शून्य से एक। आंध्र प्रदेश की तस्वीर आपको बता रहा है। सी वोटर का क्या कहना है, इक्कीस से पच्चीस बीजेपी के खाते में, वाई एस आर सी पी शून्य से चार, कांग्रेस यहां अभी शून्य, यानी कांग्रेस का पूरा सुपड़ा यहां से साफ होता नजर आ रहा है। सीएनएक्स की बात करते हैं तो सीएनएक्स से आंकड़े बता रहे हैं आंध्र प्रदेश में उन्नीस से तेईस बीजेपी के खाते में, वाई एस आर सी पी तीन से पांच और शून्य कांग्रेस। मैट्रिक्स एक बार फिर आपको बता रहे हैं तेलंगाना की सीट बीजेपी छह से नौ सीटें ला रही है यहां पे, कांग्रेस पांच से आठ, उसके अलावा अन्य पे तीन है। तेलंगाना में पी मार्क देखिए छह से नौ बीजेपी को दे रही है, कांग्रेस को आठ से बारह, तीन से छह बीआरएस को दे रही है। ये पी मार्क का exit poll. सी वोटर क्या कह रहा है तेलंगाना में, बीजेपी को सात से नौ सीटें, कांग्रेस को सात से नौ और बीआरएस को शून्य से एक सीटें। दक्षिण के, जी हां, दक्षिण की तस्वीर हम आपको बता रहे हैं और बता रहे कि कैसे देखिए यहां पर तस्वीर बदल रही है, मोदी की आंधी चल रही है। और चलिए मध्य प्रदेश का मध्य प्रदेश का exit poll आपको दिखाते हैं कि कैसे मध्य प्रदेश का exit poll क्या कह रहा है इस बार, वो हम आपको बताने की कोशिश कर रहे हैं कि जो सीटें हैं उसके बाद जो आंकड़े सामने आए हैं, चार जून को नतीजा आएंगे, लेकिन उससे पहले जो exit poll आए हैं वो क्या कह रहे हैं हम आपको पूरे दक्षिण की बात बता रहे हैं, लेकिन अब मध्य प्रदेश की बारी है। मध्य प्रदेश को लेकर हम आपको बताएंगे कि वहां के आंकड़े क्या कह रहे हैं। देखिए आप, बीजेपी या exit poll जो कह रहा है उनतीस, दो हज़ार उन्नीस के चुनाव की बात कर रहे हैं, उसके बाद exit poll कह रहा है कि बीजेपी अब यहां अट्ठाईस, कांग्रेस एक सीट पर आ सकती है। एक सीट कौन होगी कोई नहीं कह सकता। अब परसेंटेज की बात करें तो तिरसठ फीसदी वोट बीजेपी को जाता मिल रहा है, कांग्रेस को इकतीस दशमलव तीन फीसदी। देखिए कुल उनतीस सीट है, ऐसे में जरा सवाल उठाइए, एक सीट का फर्क है, नहीं तो पूरा सुपड़ा कांग्रेस का साफ हो जाता है, जबकि कांग्रेस की ज्यादा वक्त तक वहां सरकार भी रही है। एमपी का exit poll क्या कह रहा है, इस ग्राफिक्स के जरिए हम आपको बताने की कोशिश कर रहे हैं। बीजेपी को बावन फीसदी वोट जबकि कांग्रेस को अड़तीस फीसदी। जी हां, अब देखिए राजस्थान का रण। जी हां, राजस्थान का रण कह रहा है कि बीजेपी को पच्चीस और दो हज़ार उन्नीस की बात कर रहे हैं, कांग्रेस शून्य शून्य थी, लेकिन यहां आप तस्वीर थोड़ी बदलती हुई नजर आ रहे हैं।